मैं जो सौस्था देख रहा हूँ ये जो जो सौस्था दिखाई दे रहा है ये बदलाब का उस्था है ये लोग वो हैं जो परिवर्थन चाहते हैं ये वो लोग हैं जो उत्तप्रेस को देखना चाहते हैं कि खुशाली के रास्ते पर जाए मैं अभी जहासी के एक करकम में शामिल होकर के आया हूँ जहासी होकर के आपके बीच में पहुचा हूँ जहासी के लोग तो जहासे में नहीं फसने वाले जहासी के लोगों ने तो एलान कर दिया है कि अब वो जहासे में फसने वाले नहीं है बताओ यहां के लोग कहीं आप लोग भाती जन्ता पार्टी के जहासे में तो नहीं आ जाओगे इधार बुंदेल खन के लोगों ने जितना समर्थन भादी जनता पार्टी को दिया इतना समर्थन अभी पिलने था हूँ रोदे का चुनाव राहो सत्रे का चुनाव राहो उन्निस का चुनाव राहो इतना समर्थन भादी जनता पार्टी को कोई नहीं मिल सकता था जितना है लेकिन इस वार जो उस्सा और जोज दिखाई दे रहा है बुंदेल खन में ये बुंदेल खंड के लोगों के बांस है कि इस वार भारती जनता पार्टी का हमेशा के लिए दरवाजा बंद हो जाएगा सोचो कभी कि डेवन इंजन की सरकार ने आपको क्या दिया यहां तो बड़ी संख्या में पड़े लिखे लोग होंगे हमें नौज़वान मी दिखाई दे रहे हैं किसान भाईए आप तो नहीं भूल गए कि ये बीजे पी के लोग हैं जन्होंने का था कि किसानों की आयदोगुनी हो जाएगी बताओ किसान भाईओ आयदोगुनी हो गई किसी फसल की अगर कीमत दे पाई हो सरकार तो बताओ फसल की कीमत मिल गई के नहीं मिले और अन्ना जानवर की समस्या अमादा लेगा अन्ना जानवर के लिए ख़़ए जब जब बाई मुखे मस्या दे बंदेल खंड आए वो यही कहके गए कि बंदेल खंड की सब समस्याओं का समादान हो जाएगा और यहां की जनता ने भरपूर बोड दिया बताओ भरपूर समर्थन मिला उन्हें के नहीं मिला आज जब पीशे मुण करके देखो तो बताओ इन्होंने आप से जूट बोला के नहीं बोला अगर इनका कोई छोटा नेता है तो छोटा जूट बोला है और अगर बड़ा नेता है तो बड़ा जूट बोला है और जो सबसे बड़ा नेता है वो सबसे बड़ा जूट बोला है बताओ आपके साथ जूट बोला गया के नहीं बोला गया और मुझे लगता है कि असली सर्प्राइज अगर कहीं होने वाला है तो बुन्देल खंड में होने वाला है चमतकार होने वाला है के नहीं बुंदेल खंड में जवार बदलाब का चमतकार होना है के नहीं होना है ये लोग कहते हैं के गर्मी बहुत हो गई है गर्मी उतार देंगे सुना बासर के नहीं सुना उनका और जब से पहले चेरण का चुनाव पड़ा है बोट पहले चेरण का जिस्त में बोट पड़ गया इनके नेता कारकता ठंडे पड़ गए है और हमें ये समर्थन बता रहा है कि इस बार जब बुंदेल खंड में बोट पड़ेगा तो भारती जनता पार्टी के नेता सुन हो जाएंगे यहां बगया लिखनावाँ बड़े नौकरी और रोजगार के लेकिन लख्णव और दिल्ली में बगयापन बड़े बड़े लगे हुए है कि नौजवानों को नौकरी मिल गई है यहाँ नौजवान बुंदेल खंड के पड़े लिखे हैं हमें दिखाई दे रहे हैं बताओ नौजवानों आपके भविस्थ के साथ खिलवाल हो गई के नहीं हो गई और ये बीटी टीटी वाले ये तक्ती लेकर के घूम रहें कितने दिनों से बताओ कितनी वार ग्यापन देना पड़ा आपको ग्यापन दिये के नहीं दिये क्या मिला आपको इनकी सरकार में हमारी पार्टी का मैनिफेस्टो पढ़ लिया के नहीं पढ़ लिया बताओ ये सामिल किया के नहीं किया हमने इसलिए ये नौजमान B.A.T. ट.A.T. वाले हैं फिछले कितने वर्सों से इंतजार कर रहे थे के ने नौकरी मिल जाएगी और मुझे खुशी है इस बात का कि समाजवादी पार्टी के वचन पत्र का बाभार पिकट करने आये हो न केवल आप बलकि चाएं वो हमारे सिक्षा मित्र हो रोजगार सेवक हो चाएं उनत्तर हजार वाले हो या और इसी तरह के जितनी भी नौकरियां भार्टी जन्ता पार्टी ने उलजाई या परिच्छा रद की या कोश्चन पेपर लेक किया समाजवादी सरकार आएगी इन सब का समादान करने का काम हम लोग करेंगे न केवल समादान करेंगे वलकि ग्यारा लाख सरकारी पद खाली हैं सरकारी नौकरियों के उन ग्यारे लाख पदों को भरने का काम भी समाजवादी सरकार में होगा इदर बीजेपी वाले बहुत घबराए हुए हैं इदर बहुत घबराए हुए हैं बीजेपी के वाले लोग वो अपना चेहरा आएने में नहीं देख रहे हैं वो दूसरों को कह रहे हैं के बारे वज़े उठते हैं ये दूसरों के लिए परिचार कर रहे हैं कि समाजवादी लोग 12 बज़े उठते हैं ये नौजवान सही कह रहा है जब से बुन्देल खंड के लोगों ने फैसा लिया है कि इतिहास रचेंगे बीजेपी वालों को नींद नहीं आ रही है और 12 बज़े न बज़ें इनके चेहरे देख लो इनके चेहरों पे 12 बज़ गए के नहीं बज़ गए और रहे बचे जब बोट डालोगे इनके 12 बज़ा देना इदर बीजेपी वाले बहुत घरगर जाके परचार कर रहे थे सुना होगा आपने घर घर जाके परचार कर रहे थे डोर टू डोर केमपेंड कर रहे थे बताओ डोर टू डोर केमपेंड कर रहे थे लेकिन जब से माताओ बेहनों ने लाल लाल सिरिंडर इने दिखा दिये गैस के सिरिंडर खाली दिखा दिये इनका डोर टू डोर केम्पेन बंद हो गया अब केम्पेन नहीं हो पा रहा और ये बीजे पी वाले लोग याद कर ले ना इन्होंने कहा था कि हवाई चपल पहनने वाला हवाई जाज पे चलेगा याद है के नहीं याद है और डीजल पैटरॉल महंगा करकर के गरीवों को मجبूर कर दिया है गारी ना छलाएं बताओ डीजल महंगा हो गया के नहीं हो गया और पैटरॉल सौ के लगवंग हो गया के पार हो गया इनकी सरकार बन गई तो आपको पैट्रॉल दो सो रुपए खरीना पड़ जाएगा पैट्रॉल दो सो रुपए बेचेंगे और जो लोग पड़े लिखे हैं वो जानते होंगे ये रासन पहले नौंबर तक दे रहे थे पहले ये तैथा की नौंबर तक रासन देंगे और अब तैकिया इन्होंने के मार्च तक रासन देंगे बताओ बीजेपी वालो मार्च के बार रासन कौन देगा ये जो रासन है ये जो रासन है ये बोट के लिए बोट चाहते हैं इसलिए रासन दे रहे हैं और ये बात अगर मेरी नहीं मानते हो तो इनका घोशना पत्रो और इनका वो पढ़ लेना आप जो बजट आया है दिल्ली वाला दिल्ली वाले बजट में रासन का पैसा खतम कर दिया बताओ पैसा खतम कर दिया बजट में के नहीं कर दिया जो लोग बजट में पैसा नहीं रख रहे हैं वो रासन क्या देंगे और रासन केवल इसलिए दे रहे हैं के बोट मिल जाए लेकिन हम समाजवादी लोग आपको कह करके जा रहे हैं याद करना, बुंदेल खंड के लोगों गरीवों को कभी घी और सरसों का तेल नहीं मिला था समाजवादी लोगों ने बांट करके दिखाया था इस बार भी अगर हمें घरीवों को रासन से लेकर के अगर उन्हें पौस्री के हाल कैसे मिले घी और सरसों के तेल का इंजाम करना पड़ेगा तो हम लोग इंतिजाम करेंगे और पास साल नहीं समाजवारी सरकार जब तक रहेगी तब तक गरीबों को रास अंदेने का काम करेंगे बताओ बुन्नेलखन के लोगों घी कहरे से बांटा था सर्सों का पेर बाटना था और जब मैं रत्यात्रा पर आया था हमीरपूर हम से पत्कार साथी पूछ रहे थे कि मुंदेल खंड को क्या विसेश करोगे हमने कहा कि अपने किसानों की हम मदद करेंगे और किसानों को सुबधाएं देंगे इधर जो जानकार लोगों होंगे वो जानते होंगे कि बीजेपी के लोग आज खाने का तेल जो है वो विदेश से मंगा रहे हैं ये विदेश से मंगा रहे हैं विदेश से जिनका आप बड़ा बिग्याबंड टीवी पे देखते होगे वो तेल मिलावट का है सर्सों के तेल का नहीं है वो मिलावट का तेल खा रहे हैं रिफाइन वाला अगर कोई चीज सुद है सरीर के लिए तो वो हमारा घी है या सुद सर्सों का तेल है इदर बताओ सर्सों का तेल कहा पहुंच गया है कीमत क्या है ये सरकार ऐसी है अगर हमारा किसान सरसों पैदा करता है तो सरसों की कीमन नहीं दे पा रही है अगर किसान खाद चाता है तो खाद नहीं दे पा रही है डियेपी अगर उसके जरूरत है तो डियेपी नहीं दे पा रही है और बोरी अगर खाद की लेवी आया किसान तो बताओ बोरी में से चोरी हो गई के नहीं हो गई इसलिए समाजवादी पार्टी ने तै किया है किसानों को सर्सों को लेकर के अगर हमें जादा पैसा देना पड़ेगा सर्सों की सई कीमा तो खरीदने के लिए हमें मंडी से लेकर के खरीद केंद खुलवाने पड़ेंगे तो खोलेंगे वहीं तिल की पैदवार कैसे बढ़े दलन की पैदवार कैसे बढ़े हमारे बंदेल खंड के किसानों के लिए अगर विसेज पैकिज देना पड़ेगा, विसेज किसानों की मदद करनी पड़ेगी, तो समाजवादी सरकार में उनकी मदद करेंगे, और यहीं बस सरस्तों का तेल पैदा करकर के, चाहे कारखाना लगाने के लिए, चाहे हमें कारखाना लगाना पड़े, हमारे बुंदेल कि जितने जिले हैं ये हमारे प्रदेश के सर्सों के तेल की समझे का समान कर सकते हैं इसलिए चाहे हमें यहाँ पर सर्सों के तेल के निकालने के लिए बड़ा कार खाना या उद्योग लगाना पड़े चाहे सौ करोड दो सो करोड तीन सो करोड देना पड़े हम तीन सो करोड रुपे भी दे करके सरसों के तेल का कार खाना लगाएंगे और वही किसानों को सरसों की सई कीमत दिलाने का काम भी समाजवारी सरकार में होगा जब तक हम किसानों की मदद नहीं करेंगे तब तक हमारा किसान खुशाल नहीं हो सकता ये बीजेपी के लोग किसानों के दुश्मन हैं बताओ ये जो तीन काले कानून आ रहे थे ये किसानों की खेती छिनने के लिए थे के नहीं थे और साड़े साथ सो किसान आत्म हत्या कर लिया सहीर दो गया लेकिन सरकार को कोई परवा नहीं जैसे ही चुनाब पंजाब का आया यूपी का आया तीनों कानून बापस ले लिए के नहीं ले लिए मैं ये कहके जा रहा हूँ जो प्रत्यासी है कान पकड़ करके अगर साथ सो उठक बेठक भी लगाएंगे तब भी हमारा किसान और नौजवान इनको माफ करने वाला नहीं है बताओ किसान भाई और नौजवानों माफ करोगे ने साड़े साथ सो किसान सहीद हो गए और जो कानून लाए थे उससे जमीन छिच जाती अभी जिस तरीके से विदेश से आपका तेल आ रहा है खाने का विदेश से सब चीज़ें आ रही हैं ये विदेश से मगा करके और कुछ उद्योग पतियों की मदद करकर के उत्तपदेश के लिए है बलकि उत्तपदेश के किसानों को बचाने के लिए है बताओ उत्तपदेश के साथ साथ किसानों को बचाने का काम करोगे का नहीं करोगे हमारे नौजमान जो पढ़ना लिखना चाहते हैं इस बदलती हुई दुनिया में नौखरी और रोजगार करना चाहते हैं नई नई चीजें आ गई हैं दुनिया में नई नई तरह की पढ़ाई आ गई और अभी जब करोना आया था अगर कहीं कोई मदद कर रहा था तो आपकी समाजवारी सरकार की बनी हुई एम्बूलेंस आपकी मदद कर रही थी वो एम्बूलेंस मदद कर रही थी ये सरकार ना दवाई दे पाई ना इलाज दे पाई ना अस्पतालों में विस्तर दे पाई और ना ही ऑक्सिजन दे पाई नजाने कितने लोगों की जान चली गई अभी तक उसकी गिंती भी सरकार नी बता पा रही बताओ करोना के समय पर जान चली गई के नहीं गई जान और ये सरकार अभी भी सुझान नी कर रही है करोना की समय सब कुछ बंदो गया कारोबार रुद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् बचाने का काम किया तो हमारे किसानों ने बचाने का काम किया और इस करोना के समय देखा होगा बहुत सारे लोगों को मुवाइल पर पढ़ना पड़ा लैपटॉप जो समाजवादी उने दिया था वो भी भी चला होगा अगर जिस किसी के घर में समाजवादी सरकार में मिला होगा लैपटॉप वो आज भी बंद नहीं हुआ है आज भी चला है और ये जो बाबा जी ने लैपटॉप दिया है किसी को मिला के नहीं मिला तो ये लखनों में किसको बांट रहे थे आपने लगनों में बाटते देखा के नहीं देखा उन्होंने लैप्टाप भी बाटा लगनों में उन्होंने स्पार्टफोन भी बाटा बताओ यहां किसी को मिला के नहीं मिला और वो जो टैबलेट बाटी थी वो टैबलेट मिली के नहीं मिली और हमारे बाबा मॐखिमन्त्री कभी सोचों क्यों नहीं माट रहे हैं क्योंकि वो खुछ चलाना नहीं जानते हैं एदर तो ये सब समार्ट फ़ॉन चलाने लगे हैं इनको किसी को सिखाने कर नहीं पड़ा बताओ चला लेते हो कि नहीं चला लेते हो और अब तो दुनिया ऐसी बदल गई है कि अगर कोई जानकारी हासिल करना चाहोगे तो बताओ है जानकारी उसमें के नहीं है अगर कोई सामान खरीदना चाहो तो सावाल मिल जाता है के नहीं मिल जाता है और कई कस्वों में कई शेहरों में कोई भी चीज मंगाना चाहोगे कोई भी चीज खाना चाहोगे तो वताओ मुबैल से मिल ली के नहीं मिल ली इसलिए समाजवादी पार्टी ने तै किया है कि इस बदलते हुए माहौल में बदलते हुए समय में अगर हमें कम्प्यूटर से जुड़ी हुई नौकरी के लिए नौजवानों को परहादने के लिए साथ साथ उन्हें ट्रेनिंग भी देना पड़ा और 22 लाख हमने का है कि नौकरी या नौजवानों को कम्प्यूटर से जुड़ी हुई और आईटी सेक्टर से जुड़ी हुई देने का काम करेंगे 22 लाख और ये कह रहे थे BJP वाले कह रहे थे डिजिटल इंडिया बनाएंगे ये BJP वाले कह रहे थे हम डिजिटल इंडिया बनाएंगे याद है के नहीं याद है और इनके डिजिटल इंडिया में क्या हुआ कोई बताए हमें ये डिजिटल नहीं हुए ये कोई मदद नहीं की है लेकिन अमरीका जैसी बड़ी कंपनी अगर जानकारी करोगे तो वो मुबायल से कंडे भी बेच रही है बताओ कंडे बेच रही क्या नहीं बेच रही है अमरीका की दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी हमारे कंडे खरीद के हमें भेच रही डिजिटल इंडिया के भाने वाले लोग बताओ डिजिटल इंडिया कहा है ये लोग हमारी आपकी मदद नहीं करना चाहते ये बड़े बड़े उद्योग पतियों की मदद करना चाहते है गरीबों की जेज से पैसा निकाल करके अमीरों की तिजोरी भड़ना चाहते है अब यहाल में यह आपने पढ़ा होगा कि 28 बेंगों को आप पैसा लेकर गए उस द्योगपती बादा फोड़ के भाग गया करता हो द्योगपती भागा के नहीं भागा और इससे पहले कई लोग भागे पैसा लेकर के नहीं भागे और वो लोग जो भागे हैं वो कहा के हैं बताओ तो बताओ बचाओगे उससे के नहीं बचाओगे प्रदेश को बचाओगे और अगर नहीं बचाओगे सोचो उत्तव प्रदेश भी नजाने का और हमारे बावा मुख्यमंत्री बावा मुख्यमंत्री अभी तक तो हमें लगता था कि ये कंप्यूटर नहीं चला पाते हैं इधर पता लगा है स्मार्ट फोन भी नहीं चला पाते तो हमें लगता है कि वो चला लेते होंगे तो तो आज के जमाने में आज के जमाने में सोचो इसलिए ये हमारे नौजमान कह रहे थे और बहुत सारे लोग मंच बे भी कह रहे थे कि इस संसा को इनिवर्श्टी तक ले जाने का काम करो अगर किसी समय पर सुभी भावजन जी ने संसा खड़ी की है समय से जिसने भी मदद की हो उनके अपने प्रयासों से अपने मेहनद से उन्होंने ये खड़ी किये संसा अगर यहां के संसा के लोग और उनके परिबार के लोग अगर चाहेंगे कि नए जमाने के साथ से यहां पे नए कोर्सिस हो जिससे कि हमारे नौजमानों का भाग बन जाए भविस से बन जाए तो अगर इनिवस्टी भी बनानी पड़ेगी तो समाजवादी सरकार में इनकी मदद करने का काम हम लोग करेंगे इनिवस्टी बनाएंगे जिससे कि हमारे आने वाली पीडी का भाग बन जाए हुम लोग भागे बनाना चाहते हैं खोशाली लाना चाहते हैं lässt को आगे बनाना चाहते हैं ये चुनाव बदाली से खोशाली की तरफ लना काई चुनाव है इसलिए आप से निझेकर दन करने आया हूँ समाजवादी प्रठीगी पृत्यासी है लोधी चंद्वती वर्मा ये राजनीज में पहली बार आई है और पहली बार आपके बीच में चुनाव लड़ रही है बता इनकी मदद करोगे के नहीं करोगे सरक्राइब करोगे और जो समाजवादी पार्टी ने गोशना किया है कि समाजवादी सरकार बनेगी तो तीन सो यूनिट फ्री बिजली मिलेगी किसी को बिल नहीं देना पड़ेगा ये बाबा मुख्यमंद्री कह रहे हैं कि बिजली का जब से तीन सो यूनिट फ्री की है तब से उन्हें करेंट लग गया है और ऐसे शोक में चले गए हैं कि बिजली के कारखाने का नाम नहीं बता पा रहे हैं अरे पड़कार साथी हो आप तो कई बार देखे होगे मिले होगे उनसे उन्होंने अगर एक भी बार बिजली के कारखाने का नाम लिया हो तो बता दो सवाजवादी सरकार थी तो लेलिफपुर में 3 into 660 सुपर किटिकल थर्मा प्लांट लगवाया था बताओ बाबा जी के मुझे कभी सुना 3 into 660 सुपर किटिकल थर्मा प्लांट क्या वो कह सकते हैं 3 into 660 सुपर किटिकल थर्मन प्लांट यह बिजली है कारकाना यहां लगा और कभी यमना पार करकर करके देख लेना वहां पर बताओ वहां भी लग रहा है 3 इंटू 660 सुपर किडिकल थर्मन प्लांट और निवेली लिगनाइट कमपनी है यह प्लांट लग जाते तो आज आपको इतना बिजली का बिल महंगा नहीं देना पड़ता समाजवादी सरकार बनेगी तो 300 इंट तो फ्री होगी होगी इसके साथ साथ किसानों की सिचाइक भे भी पूरी फ्री होगी एक भी पैसा नहीं देना पड़ेगा समाजवादी सरकार थी तो अपनी माताओं बहनों को हम 500 रुपया समाजवादी पेंशन दे रहे थे हमारे बहुत सारे लोग हैं वो जानते होंगे कि हम लोग बड़ी संख्या में माताओं बहनों को समाजवादी पेंशन दे रहे थे इस बार समाजवारी सरकार बनेगी तो पास सो नहीं देर हजार रुपया महीना और साल के अठारे हजार रुपया देने का काम करेंगे इसके साथ साथ हमारी बेटियां पड़ी लिखी बने आगे बढ़े उन बेहनों के लिए कन्या विद्या दन जो योजना चलाई गई थी उसमें 36,000 रुपया देने का काम समाजवारी सरकार में होगा महिलाओं को विसेश फुलिस में भरती या सरकारी उत्वरेश में 33% उन्हें आरचछड दे करके उनको आगे बढ़ाने का काम करें गहें और हमारे किसानों की कोई पैदावार होगी आप जानते होंगे समाजवाजी सरकार थी तो मंडियां बन रही थी बड़ी बड़ी मंडी हर जगे बनी है मंडीयों बनाई थी मंडी बनेगी और किसानों की MSP पे खरीदने का इंतजाम होगा जिससे फसल का उन्हें नुक्सान नहीं हो उन किसानों के MSP देने का काम भी समाजवारी सरकार में होगा इसलिए बहुत सारी हमारी पार्टी ने फैसला लिया है जो और सुबधाएं देनी होंगी चाहे सड़क बना करके या और सुबधाएं देनी पड़ेंगी तो आपको कहीं और भागना नहीं पड़ेगा आपको सभी सुबधाएं यहीं मिल जाएंगी आपको दूर नहीं जाना पड़ेगा ऐसा इंतजाम समाजवादी लोग अपनी सरकार में करने का काम करेंगे इसलिए आप सबसे अपील करता हुआ हमारी पार्टी का मैनेफेस्टों पढ़ लेना किसानों, नौजवानों के लिए, महिलाओं के लिए और उत्तबरेज की खुशाली के लिए है ये अगर एक्सप्रेस बे कोई बनाना शुरू किया है, बड़ी बड़ी सड़कें तो समाजवादी उने शुरू की थी सड़के बनाना और ऐसी सड़के बनाई कि जरूरत पड़ेगी तो अगर हवाईजाज भी उतारना पड़ेगा सड़क पर तो आप हवाई जाज भी उतालोगे ये समाजवादियों ने इंसदाम किया था ये हमारे परदान मंती जी ये उतरे थे हवाई जाज से ये उनकी देन नहीं थी अगर किसी का फैसला था तो समाजवादियों का फैसला था समाजवादियों की बज़े से ऐसी सड़कें बनी है इसलिए एक्सप्रेज़ वेसे बुंदेल खंड के हर जिले को जोडने के लिए अपने किसानों को सुबधाओं के लिए और नौजमानों को बुंदेल खंड छोड़ करके बाहर न जाना पड़े मज़ूरी के लिए नौकरी के लिए उसके लिए यहीं इंतिजाम करेंगे जिससे कि हमारा बुंदेल खंड भी खुशाल हो जाए और अगर खेतों तक पानी पहुचाने के लिए अन्ना जानवरों से बचाने के लिए अगर हमें कोई ठोस फैसा ले करके अगर आगे कदम उठाने पड़ेंगे तो बजट में इंतिजाम करकर के यहां के बुंदेल खंड की जंता की मदद करने का काम करेंगे मुझे याद है सबसे पहले सबस्माजवादी सरकार बनी थी 2016 में पानी को लेकर के तिलंगाना के मुख्यवंती जी ने सबसे पहले फैसा लिया था कि जहां पर बड़े बड़े जलासाए है या डेम है या कोई स्थान ऐसा है जहां से पानी घरों में पाइप से पहुँचाए जा सके तो मुझे याद है तेलंगाना के मुख्योंती ने सबस्वे पहले शुरू किया था और उनका देख करके उन्होंने जब प्रिजेंटेशन की मुझे तो मैंने भी फैसा लिया था और यहाँ पर बहुत सारे लोगों को याद होगा मैं खुद आया था और पहला पाई वाटर सप्लाई राट के लिए अगर किसी ने शुरू की थी और राट के छेत में जितने भी गाउं पढ़ें उनको पाई वाटर सप्लाई से पानी पहुंच जाए वो समाजवादी लोगों ने शुरू किया था लेकिन इस सरकार ने बंद कर दिया अगर सूरत से रोष्ट बिजली बनाने के लिए